इस बज़ट से बिहार के लोगों को काफी उम्मीदे थी, क्या बिहार को special package मिलेगा, नहीं मिलेगा, बज़ट आ चुका है और इस वक्त हम BIA में हैं और जहां पर देखें, BIA के प्रिश्रेंड भी हैं, बागी तमाम प्दाधिकारी हमरे साथ मौजूद हैं, इस package से बिहार क काफी उम्मीदे थी, क्या लगता है कि उम्मीदे पोड़ी हुई? अगर हम जनसंख्या के आधार पर देखते हैं, तो उसमे मेरा हिस्सा एक लाग करोर से उपर होता है, तो एक लाग करोर रुपे खर्च करने होंगे हमको इतने कम समय में, तो आवसकता ये है कि इस रुपे को हम खर्च कर सकें, सही तरीके से गुनवत्ता ठीक हो, समय पर का हम कर पाएं, अगर ये हम कर पाएंगे तो आने वाले समय में फिर और भी मिलेगा ही मिलेगा, उसका कारन है, संभिधान अभी बहुत चर्चे में आया हुआ है, और संभिधान में एक प्रावधान है कि छेत्रिये विसमताओं को दूर किया जाएगा, तो हम अभी अगर देखते हैं, अगर देश की देखते हैं, तो दो लाख में वहां की प्रतिवेक्थी आये है, हमारी प्रतिवेक्थी आये 50,000 एक चौथाई पर हम है, हम तो बहुत नीचे हैं, तो हम को उपर करना होगा, तो ये शुरुआत है, अगर हम खर्च करेंगा, तो मैं समझता कि एक बड़ी अच्छी शुरुआत है, अब हम को अपना कमर कसके आगे बढ़ने क्यार सकता है, ये इस मिश्यस रास्का तो दर्जा की मांगी की जा रही है ती, एक पॉलिटिकल एजेंडा एक सेट था, लेकिन आप एजेंडिस क्या देखते हैं, कि उसका कमपस्टेशन ह हुआ है, बिसेश पेकर्ज में, जह मैंने कहा कि बिल्कुल हुआ है, और मैं ये मान रहा हूं कि ये सुरुआत है, और इस शुरुआत में अगर एक लाग करोर आप खरच कर पाए, तो ये बड़ी बात होगी, हम लोगोंने कहा था कि हम को इंडरेश्ट्रिल कॉरीडोर पर कम से कम चार पांच इंडरेश्ट्रिल टाउंसिप दीजिए, तो गया में एक इंडरेश्ट्रिल एडिया आ रहा है, उसको इंडरेश्ट्रिल टाउंसिप की संग्या में उन्होंने आज चर्चा में डाल दिया है, तो हमारी बात को मानी है, ऐसा हम मानेंगे, हम लोगोंने यह कहा था कि flood mitigation के लिए हमको पैसा दीजिए उसमें भी उन्होंने खासका है कि 11,000 करोड रूपए पीरपैंती में इनर्जी सेक्टर में पचीस जार करोड रूपए दिया है तो यह सारे चीज को अगर आप देखते हैं तो अब गया में बक्र यह बक्सर में गंगा के ओपर पूल बनाने की बात आ गई है तो अब यह सारी चीज तो हो रही है लेकिन इस पर काम भी होना होगा और सही समय पर पैसे को हर्ची करना होगा तो क्यापिसिटी बिल्ड भी करना होगा और सारी बेस्ता इसमें करना ही होगी अगर यह हम करेंगे तो यह एक तरीक है साम मांग सकते हैं कि एक पैकेज है जो बिहार के लेखे का आदमी का कि बिहार को स्पेशल स्टेटस का दरजा मिले उसकी कुछ न कुछ भर पाई होगी पूरी भर पाई उससे नहीं हो सकती है और जो विशेष राज के दरजे देने में जो कठनाईयां है जो मापदंड हम पूरा नहीं करते हैं उन मापदंडों को चेंज करन चाहिए चुकि असल बिहार का विकास तभी होगा जब यहां स्पेशल स्टेटस मिलेगा यह पैकेज तो एक एक साल के लिए हमको मिला है उसकी पैकेज में जरूर मिला है लेकिन हमारा जो मांग है उसको बदलाव करना जैसे तीन सो सतर धारा में बदलाव किया लाने के लि यह बजट काफी संतुरित है बिहार के लिए काफी फाइदेमंद है क्रिसी सेक्टर में खास करके बहुत ज़्यादा प्रावधान किया गया है और इसे क्रिसी चेटर में लंबी दूरी तक मतब आगे विकास होगा बिहार में और हर सेक्टर को सपोर्ट किया गया है चाहे तुरिज्म का सेक्टर हो, इंफ्रस्ट्रक्टर का सेक्टर हो, इलेक्रिसिटी का सेक्टर हो, इंफ्रस्ट्रक्टर में तो हो गया, लिकिन विसेस राजी का दर्जाए मिलने से जो है, इंकम टैक्स में छूट मिलेगा, इंडस्ट्रियल कोरिडोर बनेगा, और भी छोटे-छ प्लाग एंड प्ले में छोटे छोटे जो उद्योग हैं माइक्रो लेवल के और स्मॉल लेवल के उसमें बहुत बड़ी बदलाव आएगी यह नीचे से अच्छी काम होगी और इसमें इंडस्ट्री को इस सतर पे तो बहुत फाइदा होगा और पर्टिकुलर्ली यह जो स्लै यहां का मैकनिजम यह बने की डाउन प्रोडन से लेके और पॉलिटिकल लीडर्सिप तक इस खर्च को करने के लिए हम अगर सक्षम बन जाए मेकनिजम बन जाए तो बिहार को इससे आगे बढ़ने का बहुत मोखा है खर्च को खर्च करने के लिए मैकनिजम के ज़रों के जिए कि अवर आल बज़र बहुती अच्छा है डिडिया गया पैकेज दिया गया इस मेरी बहुती अच्छा है साहन ये है और मैं एक बात चाहूंगा कि बिहार एक डिफलेपन्ट डिफलेपिंग स्टेट है अगर सेंटर ये तो अब है जस्त बीगिनिंग हुआ है तो यहार को पैसे को खर्च किया जाएगा तो आगे भी संभाउना आदिक कर सकता है और मैं एक चीज़ और कहना चाहूंगा कि बहुत चोटी सी बाद है जिस स्टेट में एजुकेशन पार्ट का मतलब डेवलेप्मेंट होगा स्टूडेंट की मतलब अनुसार और वो बिहार में एजुकेशन का बहुत अभाव है और गर्मेंट उसको ट्रू मैनर में अगर उसको देखेगी तो बहुत ही अच्छा रहेगा और यहां से लोग पढ़ने जाते हैं बाहर में अगर बिहार में अच्छी मतलब एजुकेशन पार्ट हो जाए मेडिकल कॉलेज़ और भी आ रहे हैं ऐसे तो काफी मेडिकल कॉलेज़ खुले भी हैं तो जिस स्टेट में एजुकेशन का डेवलेप्मेंट होगा वो स्टेट बहुत राइस कर जाएगा फॉर एक्जाम्पल आपको देना चाहूंगा कि यहां पर आईएस आईपेस का का अच्छा बूलबाला है प्राइट स्टूडेंट्स भी हैं यहां पर खाली इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए वो दे लैक बिहाइंड तो यह जिस जिस स्टेट का एजुकेशन पार्ट स्ट्रॉंग रहेगा वो बहुत ज्यादा स्टेट डवलप करेगा और साथ साथ सबसे बरी बात है कि बिहार को तो विसे सराज का दर्जा मिला ही चाहिए और विहार में अभी बहुत ज्यादा पैसे कि आवशक्ता है राश्टी वाना कि अस्तर पे बिहार अभी काफी पिछ्रा हुआ और हमें और आगे जाना है आप यात करें 1952 में बिहार द्योगी क्ला वित मंत्री जी का धन्यवाद ग्यापन करते हैं और हम अपने राजी के सब्सक्राइब के माध्यम से भी धन्यवाद ग्यापत करते हैं कि एक लाग करोड जो विहार को मिला है यह सही तरीके से विहार के इंफ्रस्ट्रक्चर पे खरच होगा और विहार की सरकार कर्मट सरक हाँ यह है कि अब यह निरंतर हम लोग को मिलता रहना चाहिए आने वाले दस वर्सों तक बिहार को निरंतर दो लाग करोर की आवशक्ता है तभी हमारा विहार सक्षम राज्यों में सुमार हो पाएगा हम अपने एस्वोसियेशन और विहार की दस करोर जनता के तरफ से आधर आप पर बता है कि एक लाग करोर का जो पैकेज मिला है उससे बियार में काफी कुछ होने के सम्भावना है हाला कि इनका यह भी करना है कि अगर आगे बढ़ता भी है लेकिन एक लाग करोर जो मिला है अब उसे खर्च करने के लिए भी सरकार को अपना इंस्ट्रक्चर बता है